एलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आज मैं इस जाकिट के पार्ट 5 की वीडियो आपके साथ शियर करने वाली हूँ देखिए इस पार्ट को मैंने इतना बना लिया है यहां पर मैंने 1, 2, 3, 4, 5 5 वार इस पैटरन को रपीट किया है पांचवी वार हमारी यह लास्ट रो रहती है देखिए यह सिरफ एक फंदा रह गया यहां पर जो हमने दो काय करना है तो हमने यहां पर अपनी पोकेट के लिए बोर्डर भी बनाना है यहां पर इसमें पोकेट निकालनी बहुत इजी रही देखिए बिलकुल डिजाइन अच्छे से सैट हो गया कोई मुश्किल नहीं आई है मैंने इसमें pocket बनाई है ये 24 फंदों की 24 फंदों में pocket बनाई है देखिए ये बिल्कुल अच्छे से mobile हमारे इसमें सेट होके आ रहा है ऐसे तो आप जैसे देखिए बड़ी छोटी और बनाना चाहते है तो अपनी मर्जी से बना सकते हैं वैसे इतनी इनफ होगी इससे बड़ी मत बनाईएगा इससे बड़ी बनाए तो चलिए शुरू कर लेते हैं जल्दी से इसे बनाना तो इसे बनाने के लिए जैसे मैं यहां से आपको बता रही हूँ ना सेम वैसे ही आपने जो अगर यह वाला पार्ट भी बनाऊगे ना फिर वी यह सेम ऐसे ही बनेगी जैसे मैं आपको बता रही हूँ अब सिर्फ ब पोकिट बनी है हमारी तो ऐसे ही इस तरफ से भी सेम वैसे देखिए एक ुइजय-ई दिजैन बनेगा तो उल्टे फंदों के बाद हमने देखे यहां से मैं आपको दिखाती हूं यहां से इतने और यहां से इतने यह 24 फंदे हैं हमारे जिस पर हमारे यह डिजाइन डलेगा ठीक है जो हमने बोर्डर बनाया ना यह बटन पट्टी में डाला है जो वही मैंने देखे यहां पर पोकिट में उसका ही बोर्डर बढाया है तो इसके लिए देखे पहले दो फंदों को हम उल्टा बना लेंगे धागा दूसरी तरफ करेंगे अब दोनों फंदों में आगे से सलाई डालते हुए देखे दो का एक करेंगे यह पांच भी वार मैं पैटरन डाल रही हूँ इसकी लास्ट रो है यह हमारी देखे दो का एक किया उसके बाद ये एक के दो कilda करते हुए इस फंदे को हम बना देंगे यहाँ पर हमारी जाली आगी धागा फिर से अपनी तरफ करेंगे यहां पर जाली डालेंगे यह सारा डिजाइन तो आपको आता ही है देखे और यहां पर दो काईगा ठीक है ऐसे अब यहां पर आगे देखे दो फंदे यह उल्टे यहां तक हमने पैटरन डाल दिया अपना अब यहां पर हमने अपना बोर्डर बनाना स्टार्ट करना है तो बोर्डर बनाने के लिए देखे यह दो फंदे लेंगे इन दो फंदो में सलाई डालेंगे ऐसे पीछे से दो का एक कर दिया, फंदो को निकाला नहीं, आगे वाल एक फंदे को देखिए, पीछे से ही बनाना है, एक बार और, सीधा, अब दो से दो फंदे होगे हमारे, अब इसे निकाल देंगे, धागा अपनी तरफ करते हुए, एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे, अब धागा पीछे से ही सीधा बना लेंगे, ऐसे, फिर निकाल दिया दोनों को धागा अपनी तरफ एक फंदा ये उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ एक, दो, दो फंदों में पिछे से स्लाइड डाली, दो का एक कर दिया, इस एक फंदे को ऐसे स्लाइड डालते हुए, दो का एक, फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदों में पीछे से सलाई डाल कर दो कैक किया, इसे एक फंदे में सलाई डाली आगे अले में, इसे निकाल दिया, यह देखिए, यहाँ पर हमारे यह पोकिट का यह एक फंदा उल्टा, देखिए, एक डिजाइन बन गया है, एक डिजाइन हमने यहाँ पर और बनाना है अब ही, इसमें भी ऐसे ही सेम बोर्डर डालेगा हमारा, दो फंदो में देखिए, ऐसे पीछे से सलाई डाली दो का, एक और, एक, बिल्कुल इजी डिजाइन है यह हमारा, एक फंदा उल्टा धागा, दूसरी तरफ करेंगे, आप चाहो तो इसी यह डिजाइन से बोर्डर भी बना सकते हो, फुल काडिगन भी बना सकते हो, फिर दो फंदो में पीछे से सलाई डालते हुए, दो का, एक किया, फिर आगे वाले फंदे को एक बार फिर बना देंगे, पीछे से ही, इसे एक फंदे को, जैसे, फिर दो से दो ही फंदे हो जाते हैं, हमारे धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी डालेंगे पीछे से दो काई कर देंगे, आगे वाले फंदे को फिर से एक बार बना लेंगे, बनाएंगे हम पीछे से ही, ऐसे, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, अब धागा दुसरी तरफ करेंगे, फिर से इन दो फंदों में स्लाइड डालेंगे, पीछे से दो कर देंगे फिर इसे एक फंदे को पिछे से ही बना लेंगे ऐसे एक बार फिर से अब धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा ऐसे यह 24 फंदे हमारे देखे यह पूरे पोकिट के कम्प्लीट हो गये हैं इसके बाद हमने अपने पूरे पैटरन के हिसाब से देखे एक फंदा धागा दोसरी तरफ करेंगे आगे से स्लाइड ॡालते हुए ६ई्टा ड़ेंगे हम से तीन का हैं यहहां पर जाली ढालेंगे इस फन्दे को और ऌफ नाइनगे जाली डालेंगे फिर से इसे एसे सीधा एक दो तीन इस फंदे को ऐसे सीधा किया पीछी से स्लाइड डालते हुए दो फंदों में दो का एक कर दिया अब धागा अपनी तरफ करते हुए इन बटन पट्टी के फंदों को भी बना लेंगे ऐसे यह बना लेती हूँ यहां तक ठीक है उल्टी तरफ से भी तो फिर आगे दिखाती हूँ आपको और यहां पर उल्टी तरफ से देखे मैंने यह बट्टन पट्टी के फंदे यह एक डेजाइन और दो उल्टे फंदे तो जो उल्टी तरफ से हमारे सीधे आ रहे हैं मैंने इसे इतना बना लिया है इतना बनाने के बाद अब यहाँ पर हमने अपनना यह डिजाइन वाला यह पोकिट तक जो हम बोर्डर का डिजाइन ढा रहे हैं उसको देखिए रपीट कैसे करना है जैसे हमने बटन पट्टी के फंदे बनाये हैं न बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर भी यह वाला बनेगा यह दो फंदे सीधे हैं न हमारे यह वाला फंदा एक हमारा देखिए इधर से हमने उल्टा बनाया है तो उल्टी तरफ से इसे सीधा बना लेंगे पहले ऐसे फिर इसके साथ फाला एक फंदा सीधा बनेगा ये दो फंदे सीधे होगे अब धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे को हमने बुनना नहीं है लेकिन ऐसे सीधे की तरफ से उतारना है ऐसे नहीं उतारना है ऐसे उता फिर धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को ऐसे उतार देंगे अब धागा दूसरी तरफ करेंगे फिर से दो फंदे ये सीधे बनाएंगे अब धागा अपनी तरफ करेंगे इसे ऐसे उतार देंगे धागा दूसरी तरफ करेंगे दो फंदे हम सीधे बना लेंगे इसे उतार देंगे अब धागा दूसरी तरफ करते हुए देखे ये एक ये दो फंदे सीधे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे इसे उतार लेंगे ये पूरी रो हमारी ऐसे ही बनेगी दो फंदे ऐसे सीधे बनेंगे धागा अपनी तरफ करते हुए इस फंदे को ऐसे उतार दागा दूसरी तरफ करते हुए दो फंदे सीधे बना लेने हैं जितने हमारे 24 फंदे हैं पोकिट के ये दो डिजाइ्न बस आपने निशानी रख लेनी है उल्टी तरफ से भी ये 2 सीधे फंदे, ये फिर धागा अपनी तरफ करेंगे इसे ऐसे उतार देंगे धागा दूसरी तरफ करते हुए ये देखे ये दो फंदे सीध है अब 11 फंदे हमारे ये उल्टे आएंगे तो ये मैं बना लेती हूँ फिर सीधी तरफ से दिखाती हूँ आपको और वीडियो में देखे थोड़ी सी शाइन ज्यादा थी इसलिए मैंने थोड़ी सी ब्राइटनेस कम कर दी है तो अब मुझे लगता है कि आपको सही से ये सारा नजर आएगा ठीक है सीधी तरफ से दिखिए ये दो फंदे उल्टे बनाने के बाद ये एक डिजाइन हम पहले बना लेंगे क्योंकि इसे हमने जैसे बनाते आ रहे हैं वैसे ही बनाना है यहां पर हमारा कोई भी और डिजाइन नहीं डर रहा है देखिए ऐसे इसे सिंपल हमने वैसे ही बनाते जाना है धागा अपनी तरफ कर लेंगे ये फंदा हमारा सीधा धागा फिर से अपनी तरफ इसे उतारेंगे ऐसे सीधा करेंगे और पीछे से दोगाई कर देंगे उसके बाद ये तीन फंदे सीधे धागा अपनी तरफ यह दो फंदे हमारे उल्टे धागा दूसरी तरफ करेंगे अब फिर से देखे इन दो फंदों पर वैसे ही हमने बटन पट्टी की तरह आपना बोर्डर बनाते जाना है जैसे हमने आपको बताया है दो फंदे सीधे बना देंगे दो काई कर दिया इने पीछे से अब पहले फंदे को देखे पीछे से ही फिर से बना दिया दोबारा दो से दो फंदे बनाते जाएंगे अब धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा दूसरी तरफ यह दो फंदे लिए स्लाई में पीछे से दो काई कर दिया अब इस आगे वाल एक फंदे को फिर से हमने ऐसे पिछे से स्लाइड डालते हुए दो काई कर दिया फिर एक फंदा उल्टा कि फिर दागा दूसरी तरफ किया कि इसमें स्लाइड डाली पिछे से दो काई कि और एक फंदे में फिर से स्लाइड डाली यह एक फंदा फिर से बना लिया ओल्टा फंदा ऐसे ही करते हुए यह सारे चोबिस के चोबिस फंदे हम सेम ऐसे ही बना लेंगे फिर दो फंदों में स्लाइड डाली पिछे से दो का एक आगे वाले फंदे को पिछे से ही बनाना है लेकिन सीधा दो से हमने फिर से दो फंदे बना लेने हैं ऐसे यह हमारा बोर्डर बन किया आएगा दागा अपनी तरफ फिर यह उल्टा फंदा यह जाकिट इतनी प्यारी लग रही है न कोई ऐसे सोच नहीं पाएगा कि आज से बनाई है या रेडिमेट जाकिट है हमारी इसकी लुक बहुत अच्छी आ रही है तो कलर बहुत प्यारा लग रहा है है हना स्काइब लू सा फ्रोजी सा कलर है यह बहुत सुंदर कलर है सर्दई कलर भी बोलते हैं इसे तो इसी तरह से ऐसे और पीछे से फिर धागा अपनी तरफ अब यह एक फंदा उल्टा और आगे अपने डिजाइन के हिसाब से देखें यह दो फंदे उल्टे यह बाकि अपने डिजाइन के हिसाब से यहाँ पर मैं यह डाल रहती हूँ रोव कंपलीट कर लेती हूँ उल्टी तरफ से देखें फिर यहां पोकिट के फंदों को हमने सेम वैसे ही बनाना है यह दो फंदे उल्टे तक देखें इसे मैंने बना लिया है ठीक है फिर आगे हमने क्या करना है ये उदर से उल्टा फंदा है इसे सीधा बना लेंगे सीधा बनाया ये साथ फाला फंदा भी हमारा सीधा आएगा अब धागा अपनी तरफ करते हुए इसे ऐसे सीधे की तरफ से उतार लेंगे फिर से ये दो फंदे सीते वैसे तो आपको ये बोर्डर आता ही है क्योंकि आपने इसे बटन पट्टी में भी डाला हुआ है मैंने आपको बताया था अपनी पीछली वीडियो में इसे उतार लिया ये 24 के 24 फंदे हमने ऐसे ही बना लेने हैं और ये बाकी का एक डिजाइन हमारा जो हमारे डिजाइन के हिसाब से जो जाकिट में डिजाइन टार रहे हैं वो ही चल रहा है तो उसे वैसे बना लेंगे धागा अपनी तरफ इसे उतार लिया ऐसे ये एक ये दो फंदे सीध है फिर धागा अपनी तरफ इसे ऐसे उतार लेंगे फिर से ये एक दो फंदे सीध है धागा अपनी तरफ इसे ऐसे ही उतार देंगे ये देखे ये दो फंदे सीध है बाकी धागा अपनी तरफ करते 11 फंदे हमारे उल्टे अब फिर से हमने रिखिये ऐसे ही सेव इसी तरह से ये रो डाल दी है 2 फंदे उल्टे बना लेंगे धागा दूसरी तरफ करेंगे ये वाला डिजैन अपना वो डाल लेंगे 1 फंदा सीधा बनाएंगे अब ये दूसरा फंदा भी सीधा आगे से सलाई डालेंगे दो फंदों में दो काई कर देंगे ये एक फंदा हम सीधा बना लेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे जाली डालेंगे इस फंदे को सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करते हुए ये फंदा सीधा अब इसे ऐसे सीधा करेंगे ये एक, ये दो पीछे से सलाई डालते हुए दो काई कर देंगे इसके बार ये दो फंदे सीधे एक और ये एक, दो ठीक है? दो फंदे सीधे बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ करेंगे, ये दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे, अब धागा दूसरी तरफ, अब फिर से उसी पैटरण को हमने यहाँ पर रिपीट करना है, तो उसी पैटरण को रिपीट करने के लिए क्या करेंगे, ये एक, ये दो, दो फंदो में स्लाइड डाल एक आगे वाले फंदे में दो का एक कर दिया अब धागा अपनी तरफ करेंगे यह एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा दूसरी तरफ करेंगे फिर से दो फंदों में पीछे से स्लाइड डाली दो का एक कर दिया अब इसे एक आगे वाले फंदे में स्लाइड डाली यह फि कि एंड़ दीन कर दे में फिर से हमने ऐसे सलाई डालनी है एक कर देना है एक पन्द में याउल्टा और यह कोको सब्सक्रा कर करेंगे दो पूंद उल्राओ अई है दो कख गश्या एक सब्सक्राइट को दया है कर दे ओइए और दे उल्राओं फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, दो स्फंदों में स्लाइड डाली पीछे से, दो का एक कर दिया, आगे वाले फंदे में फिर से स्लाइड डालते हुए हमने दो का एक, यह 24 फंदे हमने ऐसे ही बना ले रहे हैं, अपने, फिर धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, अब धागा अपनी तरफ करते हुए, यह तीन फंदे हमारे उल्टे बना लेंगे, अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, अब यह यहाँ पर अपना डिजाइन बना लेंगे, अब यहाँ पर मैं अपना बटन होल्ट ढार रही हूँ, आपको एक पर बता देती हूँ, धागा दूसरी तरफ किया, यह दो फंदो पर तो पहले वही डिजाइन हमारा डलेगा, सेम, दो काइक किया, अब पीछे से दिखे इस फर्स्ट पंदे को बना दिया, ठीक है, अब धागा अपनी तरफ करेंगे, यह एक, यह दो, यह दो काइक, फिर से इसे वापस लिया, फिर से यहाँ पर दो काइक, दो फंदो पर मैंने ऐसे दो काइक कर दिया, अब ये हमारा एक फंदा उल्टा है से उल्टा बना दूँगे ऐसे ठीक है फिर आगे वो ही डिजाइन डालेंगे अपना दागा अपनी तरफ यह एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे अब दागा दुसरी तरफ करेंगे देखे यहां पर दो फंदों पर पिछे से स्लाइड डालते हुए दो काईक कर देंगे अब इन्हें निकाल देंगे अब इस फंदे को फिर से हम लेक के जाएंगे पीछे यहां किंप पर एक यह वाला हो गया इसे दोनों में स्लाइड डाली पिछे से से पिर से दो काईक कर दें यहां पर दो फंदभे हमारे कम हो गे अ ऐसे अब यहां पर हम पर ने अपना वही डिजाइन ढाल देना है पिछे से ऐसे देखे इसे वैसे ही सेम डाल देंगे डिजाइन को हो गया हमारा अब उल्टी तरफ से देखे कैसे करेंगे उल्टी तरफ से फर्स्ट फंदे को तो पहले हमने उतार लेना है अब धागा हमने दूसरी तरफ करना है इस फर्स्ट फंदे को पहले सीधा बनाया फिर सेकिंड फंदे को भी हमने सीधा बनाया धागा अपनी तरफ किया इसे सीधे की तरफ से उतारा धागा दूसरी तरफ किया ये एक फंदा हमारा सीधा बना दिया हमने है अब धागा देखिए इधर लेंगे इधर लेते हुए हमने दो फंदे ऐसे बना देने हैं एक और ये दो ऐसे दो फंदे बनाने के बाद अब बाकी का डिजाइन हमारा सेही वैसे ही देखिए ये सीधा फंदा है हमारा इसे सीधा बना देंगे ये फंदे को भी सीधा बनाएंगे अब इसे धागा अपनी तरफ करते हुए ऐसे उतार देंगे फिर धागा दूसरी तरफ ये दो फंदे हम सीधे बना लेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे ये उल्टे फंदे आगे हमारे ये दो फंदे सीधे बनाने के बाद इस फंदे को सीधा बनाएंगे इसे भी सीधा बना लेंगे धागा अपनी तरफ करते हुए इसे ऐसे ही उतारेंगे ये रो हमने ऐसे ही बनाकर complete कर लेनी है ये रो तो आपको आई ही गई होगी न ऐसे ही बनाकर आप complete कर लें ठीक है और last में जो हमारा पीछे design डर रहा है एक pattern तो उसे भी वैसे ही हमने बनाना है वो 11 फंदे हमारे उल्टे आएंगे ये 2 फंदे सीधे फिर धागा अपनी तरफ इसे उतार दिया फिर से देखे ये फंदा हमारा सीधा ही चल रहा है ये भी सीधा चलेगा फिर धागा अपनी तरफ इसे उतार देंगे धागा दूसरी तरफ करते हुए फिर से उसे डाल लेंगे तो यह रो मैं ऐसे ही बना कर अपनी complete कर लेते हूं सीधी दरफ से दिखे यह मैंने अपना यह बना लिया है design अब यहाँ पर हमारी pocket वाले फंदे हैं अब यहाँ पर इन फंदों को हमने बंद करना है तो देखे यह दो फंदे उल्टे बनाने के बाद यह दो फंदे है ना इन दो फंदों में ऐसे पीछे से slide डालते हुए दो का एक कर देंगे अब इस फंदे को वापस लेके जाएंगे यह next फंदा लेंगे साथ में फिर अब इन दोनों फंदों को पीछे से बना देंगे दो का एक फिर इस फंदे को वापस लेके जाएंगे सलाई में यह एक फंदा साथ में ले लेंगे इन दोनों फंदों को पीछे से दो का एक ऐसे ही करते हुए हमने ये 24 के 24 फंदे अपने ऐसे ही घटा लेने हैं हमने दो का एक फिर से एक ये एक फंदा एक यहां से ले लेंगे दोनों को पीछे से दो का एक देखे ये फंदे गटाते समय ना तो हमने ज़्यादा लूज हाथ रखना है ना बहुत ज़्यादा टाइट रखना है ठीक है तो नोर्मल हास्ते हमने बंद करना होता है, ना तो ज़्यादा खीचके कीजिए, ना ही ज़्यादा धिला रखके कीजिए, ठीक है, दोनों फंदों में दिखिया ऐसे, पीछे से स्लाइड डालते हुए, दो का एक कर देंगे, दोनों फंदों में पीछे से स्लाइड डाले, दो का एक ऐसे, दोनों फंदों में पीछे से स्लाइड डाले, दो का एक, दो का एक करते जाएंगे बस, इस फंदे को साथ में ले लेंगे इसके, और ये दो का एक, फिर से इस फंदे को साथ में ले लेंगे इसके पीछे से 2 का एक फिर से इस फंदे को साथ में ले लेंगे इसके 2 का एक करते जाएंगे तो यह मैं फंदे 24 फंदे घटा दूंगी ठीक है घटा कर फिर आगे दिखाते हूं आपको अब देखे ये लास्ट फंदा है हमारा ये दो फंदे है ना इन दो फंदों में से एक फंदा ले लेंगे यहाँ पर और यहाँ पर पीछे से दो काई कर देंगे तो ये हमारे टोटल चोविस फंदे देखे कम हो गए ऐसे देखे ये चोविस फंदों की हमारी ऐसे घटाई होगी ये पोकिट का हमारा बोर्डर बन गया है अब यहाँ पर हमने क्या करना है इस फंदे को साथ में ऐसे ले लेंगे धागा अपनी तरफ करते हुए एक ये उल्टा है इसे उल्टा बनाएंगे अब धागा दुसरी तरफ करते हुए इस डिजाइन को बनाकर पहले कंप्लीट कर लेते हैं वैसे तो मैंने आपको बटन पट्टी पिछली वीडियो में मैंने डिटेल से बताई हुई है लेकिर फिर से मैं आपको बता रही हूँ देखे ये दो फंदे उल्टे बनाए अब यहाँ पर इन दो फंदों को पीछे से पहले बना लिया डिजाइन सेम हमने वैसे ही बनाते जाना है अब इसे एक बार फिर से बना लेंगे हो गया एक फंदा यह उल्टा हो गया अब धागा दुसरी तरफ करेंगे अब यह दो फंदे हैं हमारे इस पर हमने वही इन दो फंदों को पीछे से फिर से व वो फंदे हैं दो हमारे जो हमने अभी डाले है ना दो कम की ये थे फिर दो डाल ले ये वही है ये इसे पीछे से देखे ऐसे पहले दो का एक कर देंगे फिर एक आगे से फिर से एक फंदे को फिर से बना लेंगे फिर से दो से दो फंदे होगे अब धागा अपनी तरफ करते देवे ये फंदा हमारा उल्टा हो गया दागा दूसरी तरफ सेम वैसे ही हमने डिजाइन को अपने बनाते जाना है फिर से हमारा वही डिजाइन देखे शुरू हो गया है और सबसे बड़ी बात ये हम जो बटन पत्टी बना रहे हैंना देखे ये वो ढिली सी भी नहीं होति है लूज बटन बट्टी नहीं बनेगी आपके यहां पर शोट रोज करने की भी कोई जुरूत नहीं पर रही है बहुत अच्छे से यह बटन बट्टी देखिए यह एक बटन होल हो गया हमारा एक यहां पर यह बटन होल आ गया ऐसे और डिजाइन भी बिलकुल नहीं बिगड़ता है सेम वैसे ही बनता जाएगा देखिए ऐसे तो यह हो गया हमारा पोकिट के बारे में भी बता दिया एक बटन होल के बारे में भी बता दिया अब यहां से हमने उठाने हैं अपनी पोकिट के लिए फंदे तो देखिए यहां से सीधे फंदों से उठाना स्टार्ट करेंगे 24 फंदे हमने कम किये हैं 2 फंदे यहां से एक्स्ट्रा दो यहां से एक्स्ट्रा उठाएंगे तो यह 28 फंदे हम उठाएंगे इन सीधे फंदों से हमने देखिए याईसे उठाना स्टार्ट कर देना है ये एक का ये दो ऐसे देखें के पवंदे उठाना बिल्कुल असान होता है ये ऐसे उल्टा दो उपर की तरफ आघ रहा है इसे ऐसे lle ли जे फिर से दीखें इह आ से ले लेजिए यह आ रहा ही से ले लेजिए वस घिनते जाना है आपने और यहां से फंदे उठाते जाना है यह टोटल हमने 28 फंदे उठाने हैं ऐसे ही देखें ऐसे और सीधी लाइन में ही हमने फंदे उठा जाना है यह नहीं कोई उपर से उठा लिया कोई नीचे से उठा लिया सेम एक ही लाइन से हमने फंदे उठाने होते तो यह मैं उठा लेती हूं देखिए ऐसे उठाऊंगी फंदों को उठा लेती हूं फिर आगे दिखाती हूं आप पर गैप है यहांपर है कहीं से भी एक फंदा हम और उठा लेंगे आपसे भी अगर ऐसा ही हो तो फंदों को निकाली К Разब नाना स्टार कर दें बीच में दो खोन बाच के सकते हैं चाहें आप में बैकर देखे करना होता है थीक है एसा हमारी सीदी बन के ऐसे अराम से इसे बनाते जाएं ज्यादा खीचना नहीं है हमने फंदों को ताकि सीधी तरफ से भी हमारा डेजैन भीगड़े ना बड़े अराम से बन के आए तो यह पूरी रोहा में ऐसे ही सीधी सीधी बनाते जाएंगे देखिए एक फंदा उठाना था मैंने यहां से बीच में से उठा लिया ऐसे ठीक है यह अब हमारे 23 फंदे होगे अब मैं सीधी रोहे कंप्लीट कर ली हूँ ऐसे ही बनाकर कंप्लीट कर लूँगे अब अंदर वाली साइड यह हमारी देखिए सीधी और उपर वाली साइड हमारी उल्टी आनी चाहिए तो पहले यह स्लाई ऐसे ही बनाएंगे सीधी सीधी देखे मैंना हमेशा कोशिश करती हूँ जब वीडियो बनाती हूँ कि बिल्कुल अच्छे से आपको समझाओं सारा कुछ अच्छे से बताऊं आपको फिर भी पता नहीं देखते हैं और दिसलाईक करते हैं ऐसे कई लोग हैं बहुत प्यार करते हैं बहुत अच्छे चे कमेंट करते हैं मुझे लाइक भी करते हैं तो चलो कोई बात नहीं देखें अब यहां पर उपर वाली साइड हमने उल्टी और अंदर वाली साइड हमने सीधी बनाते जाना है यह रो हमारी उल्टी आईगी यहा पर दिखाती हूं जो portion मैंने बना लिया है ऐसे देखे ये उपरवाली Iya हमारी उल्टी है और यह अंतर वाली side हमारी सीधी है हमने ऐसे ही यह से बनाना है कोई कहीं नहीं पढ़ना है हमारी बड़े अराम से इसे इतना portion देखी हम ने इसे मैं इतना बनाते हूं फिर आगे दिखाती हूं आपको इस एतना बना लिया है बिलकुल कहीं से हम ने खिंचना नहीं है कुछ काट करना है उल्टी रो है हमारी तो आपने यह ध्यार रखना है कि सलाई का फेस हमारे इधर होना चाहिए इसके बाद कि उल्टी तरफ से पहले हम यह फंदे बना लेते हैं इतने यह दो फंदों तक यह इतने बटन पट्टी के फंदे और यह वाले फंदे बना लूंगी फंदों को देखे? दो-धो फंदे हमने दोनों तरफ से extra रखे हैं बाकी हमारी हे पोकिट के जितने फंदे हैं उतने ही फंदे हैं ठीक है? तो इन दो फंदों के साथ इन दो फंदों को करूँगी यहा прив दो का एक ऐसे? धागा ये मैंने काट दिया है यहां से थोड़ा सा लंबा धागा काटा है इसी से मैं बाद में सिलाई कर दूंगे अब धागा ये वाला दूसरी तरफ करेंगे एक फंदा ये पोकिट वाला हम यहां से लेंगे और एक फंदा हम यहां से लेंगे इन दोनों को दो का एक कर देंगे ठीक है दो का एक करने के निकाल देंगे यहां से इसे यहां से और टाइट कर देंगे अच्छे से अब एक फंदा हम ने यह वाला लिया एक फंदा मैंने यहां से लिया इन दोनों को दो काएक कर दिया इके से इके से देखे ऐसे, दो का एक या इन्हें निकाल देंगे, ठीक है? अब ये सलाई छोड़ दी हमने ये वाली लेनी है, धागा अपनी तरफ करना है, अब यहाँ पर आप चाहो तो नोट भी बाण सकते हो, चाहो तो इसी धागे में सुई डाल करना, हमने ये पोकिट स सील देनी है इसी से सील देनी है अब ये 11 फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और ये 11 फिर धागा दुसरी तरफ दो फंदे सीधे एक और ये दो फिर धागा अपनी तरफ ग्यारा फंदे उल्टे एक दो तीन पांच छे साथ आठ ये 11 फंदे हमारे होगे उल्टे दो फंदे हमने रख लिये इन दो फंदो को इसके साथ करेंगे दो का एक ऐसे एक ये वाला फंदा एक ये है दागा दूसरी तरफ देखे एक ये फंदा एक ये फंदा दोनों को सीधा बनाते हुए दो का एक कर देंगे ऐसे अब दोनों को सल अब धागा अपनी तरफ करते हुए एक यारा फंदो को मैं उल्टा बना दूंगे यह रो ऐसे ही बना कर हम कम्प्लीट कर लेंगे तो देखिए यह हमारी पोकिड बनकर कम्प्लीट हो गई है अब यहाँ पर हमने क्या करना है अपनी डिजाइन के हिसाब से अब पूरी रो वैसे ही सेम हमने बनाती जानी है जैसे हम बनाते आ रहे हैं देखिए यह दो फंदे हमने उल्टे बनाए धागा दूसरी तरफ किया अब यहाँ पर किया दो का एक ऐसे दो का एक करने के बाद यह हमारा एक दो तीन फंदे सीधे अब धागा अपनी तरफ करेंगे फिर से इस फंदे को सीधा बना देंगे धागा अपनी तरफ किया यह एक दो और यह तीन फंदे सीधे अब इस फंदे को ऐसे सीधा किया यहा पर दो का एक कर दिया ऐसे ठीक है फिर दागा अपनी तरफ दो फंदे यह उल्टे फिर दागा दूसरी तरफ करेंगे यहां पर यह एक यह दो यह पोकेट वाले फंदे जिन पर अपर ने डिजाइन शुरू कर दिया है तो दियान से दिखेगा दो फंदे ये उल्टे बनाए, उल्टे बनाने के बाद आगे से सलाई डालूंगे, मैं इन दो फंदों में दो काई कर दूंगे, दो काई करने के बाद, एक मिट मैं जूम कर दूँ, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, ठीक है, तीन फंदे सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ क यहाँ पर दो काई किया, तीन फंदे सीधे, यह जाली डाली, यह सेंटर वाला फंदा सीधा, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, यह एक, दो, तीन फंदे सीधे, इस फंदे को उतारेंगे, ऐसे सीधा करेंगे, यहाँ पर कर देंगे दो काई ऐसे ही, देखें ये दो फंदे हमारे उल्टे हैं, धागा अपनी तरफ करते हुए इन्हें उल्टा बना लेंगे, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, अब आगे से सलाइड डालेंगे इन दो फंदों में इन दो फंदों को कर देंगे, दो का एक, ठीक है, दो का एक करने के बार ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ इस फंदे पर जाली डालेंगे, इसे सीधा बना देंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे बनाने के बार इस फंदे को उतारेंगे, ऐसे सीधा करेंगे, दो फंदों में स्लाइड डालेंगे बिछे से दो का एक कर देंगे ऐसे फिर धागा अपनी तरफ ये एक और ये दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ करेंगे फिर से उसी पैटरन को रपीड करेंगे आगे से स्लाइड डालेंगे दो फंदों में दो का एक कर देंगे और पर जाली डाली एक, दो, तीन फंदे सीधे, इसे ऐसे सीधा करेंगे, और यहाँ पर कर देंगे दो का एक, देखिए, यह पूरा डिजाइन हमारा सेट हो गया, इसी तरह से हमें आगे-ागे बनाते जाना है, और तो हमारा यह ब्यूटिफुल ऐसे डिजाइन बनता जाएगा पोकिट पूरी हमारी बनके रेडी हो जाएगी, और यह ऐसे फिनिशिक से हमारा बनके आएगा, ठीक है, तो अगर आपको यह मेरी वीडियो अच्छी लगी हो, बताने का धंग अच्छा लगा हो, तो प्लीज चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइ प्लीज प्लीज लिए वो दिया कीजिए, कमेंट बॉक्स में जाकर, मैं आपका हमेशा कमेंट्स का जादा से जादा रिप्लाई करने की कोशिश करती हूँ, हर एप मैं कमेंट का जवाब देती हूँ, तो मैं अगली वीडियो में आपके साथ मिलूँगी, इस आगे वाले पार्ट में मोडे की घठाई, गले को हमने कैसे शेप देनी है, कैसे बनाना है, यह सारा आपके साथ शेयर करूँगी, फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाबाई